तो देश के पांच राजे में चुनाव होने वाले हैं सभी की नजर है कि किस राजे में किस की पार्टी बनेगी और सभी पार्टियां अपनी दरब से पूरी कोशिश करें हैं कि कैसे भी कैसे राजे में उनकी सरकार हो एक राजे है जिसमें चुनाव होने वाले हैं वो है पं करता हों कि आपसी कले में फसी हुई है वो है अपने देश की सबसे बड़ी और ये कहें सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस कॉंग्रेस हमेशा से अपने कारिकरता हों कि आपसी कले में फस जाती है खास कर पंजाब में पंजाब में नवजोद नवजोज सिंग्ग सिद्धू हैं जो सिर्फ अपनी पार्टी पे आरोब आरोब लगाते हैं। ऐसाल लगता है कि युद्ध कि सवाल खड़े होते हैं कि वह कॉंग्रेस को ही समर्थन दे रहे हैं या पिर वोड कट वा रहे हैं। क्योंकि नवजोज सिंग सिद्धू के ऐसे करने से अपनी पार्टी में कलह करने से कही ना कही जनता को पता चलता है कि जब इनकी पार्टी में खुद ही एकता नहीं है तो ये जनता के साथ क्या अच्छा करेंगे ताकि अपनी पार्टी में उलजे रहेंगे तो दूसरों को क क्या भला करेंगे ऐसा ही कुछ उन्होंने पिछली बार किया था पिछली बार उन्होंने पूर्व सीम अमरिंदर सिंग को इतना परेशान किया था कि उन्होंने अपने पद से सीम के पद से इस्तिफा दे दिया था इस बार भी वो बार बार चरंजीत सिंग चन्नी को टारगे हाई कमान ऐसे व्यक्ति को CM बनाना चाहती है जो कमजोर है जो जनता का भला नहीं कर सकता जनता का भला पंजाब का भला सिर्फ जनता ही कर सकती है ताकि वो अपनी मर्जी से अपना CM चुन सके जो पंजाब का विकास कर सके भला कर सके उनका सीधा सीधा हाई कमान से टारगेट था सोनिया गांधी पे उन्होंने नाम नहीं लेकिन सीदा उन्होंने यही कहा कि उपर वाला चाता है कि कोई कमजोर व्यक्ति उनके इसारों पे नाचने वाला CM बने वैसे ये कोई पहली बार नहीं है कि नवजोज सिंग सिद्धू CM पद पर रहे लोगों को टारगेट कर रहे है इससे पहले उन्होंने अमरिंदर सिंग को परिशान किया था इस बार चरंजी सिंग चन्नी को कर रहे है वैसे देखा जाए तो ये साफ है कि नवजोज सिंग सिद्धू CM पद पे खुद को देखना चाहते हैं अब वो साफ तोर पे ये बात तो खुद नहीं कहते लेकिन समझने वाला समझ जाएगा कि वो बार बार एक ही पद को क्यों टार्गेट कर रहे हैं अब वो खुद CM बनना चाहते हैं तो शायद उन्हें सोनिया गांदी से खुद ही कह देना चाहिए कि उन्हें CM का चहरा खुद अपने आप को बनता देखना चाहते हैं वो खुद स्पंचाब का भला इसी नाम पर करने हैं कि उन्हें CM बना दिया जाए वैसे इस बार कॉंग्रेस किसको CM का चहरा बताएगी वो 6 परवरी को पता चल जाएगा यानि कल ही पता चल जाएगे कि कॉंग्रेस का CM का चहरा आखिर कौन होने वाला है लेकिन अगर चरंजीत सिंग चन्नी हुए तो सायद इस बार नवजोज सिंग सिद्धू अपने पद से इस्तिफा दे दे अभी नहीं हुआ है पहले भी हुआ है पहले भी अपने एक पद से इस्तिफा दे चुके हैं अब देखने वाली बात यह होगी कि कल CM का चहरा घोशित करने के बाद आखि कॉंग्रेस में आपसी कले के अंदर क्या होता है पार्टी के अंदर क्या होता है पैसे आपको क्या लगता है कि कॉंग्रेस की ये आपसी कले के कारण उनके वोट थोड़ी कट पाएंगे उनके आपसी कले के कारण जनता उन्हें वोट देगी या नहीं हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताए फिलाल इस वीडियो में इतना ही जादा अपडेट्स के लिए फॉलो करें और थम नियूज